चोटी काट गिरोह ने ग्रामीन इलाकों में पूरे तरीके से दहशत फैला दी है अब तब कोई ये समझ नहीं पाया है कि ये गिरोह आखिर चाहता क्या है ये मसला समय के साथ साथ बेहद पेचीदा होता जा रहा है गाउवाले जिस तरीके का दावा कर रहे हैं वो हैरान कर देने वाला है हाल ही में मतुरा के महिंद्र नगर से एक मामला सामने आया है जहां एक बच्ची कही न कही दावा कर रही है कि चोटी कटने के साथ साथ उसकी माँ पर काला जादू भी हुआ है आईए आपको सुनाते हैं कि मा की चोटी कट जाने पर कैसे उसके उपर कही न कहीं काला जादू होने का दावा कर रही है उसकी बेटी कि कि संचू रात को हम सो रहे थे मेरी मम्मी इस तीर मेरा बाइस वी तहा है तो हम सारी फे butterfly see room मैं सो रहे थे तो रात को करें 12 वजर वड़ह की बात एजे रात को हम लाइट औफ कर के सो रहे थे रूम का भी गेट बंद था, सारी गेट बंद थे, गेट बंद करने के बाद मैं मम्मी चिलना ही थी, लाइट आफ करके हम सो रहे जा रहे थे, रात के बारा वजे की बात है, तो मम्मी चिलना ही थी, मम्मी चिलनाने के वासे हम सारे मतरब सो नहीं रहे थे, पर लेटे थे, ज तो मेरी नज़र ठीक नीचे चोटी पर पढ़ीर देखा तो नीचे चोटी पकटी परी दिए तो उसके थोड़ी से बॉन को जाय इसमें से मेरे भाई ठोड़ाँ नहीं दर गया था था तो उसके टूनक्ट कुछ भी दिखाई नहीं दिया अंदर से गेट भी बंदथा नहीं तो हवा थी नहीं कुछ इंसान था नाई कुछ भी नहीं था रूर कि किस तरह कि आवाज नहीं तो पर छैए достy visual कर दे णां इस the bay तो आवाज आई नहीं कोई परचाई थी कुछ भी नहीं था अचानक से बाल नीचे पड़े हुए पड़े थे और अंदर से भी गेट लग रहा था अब क्या लगता है घूजब किए थो आपज तो में संक्किते हैं क्या हैं क्योंकि हमां को कुछ दिखाई नहीं दिया है अगरा दिखाई 하지만 वसकuity उन पता रहा है कि यह और समझ हमने सब कुछ करके देख लिया परमा में किस्तिती वैसी की वैसी है अवी क्या है ये चोटी काट गिरो क्या ये लोगों पर वाकई काला जादू कर रहा है क्या वाकई चोटी काटने वाली महिलाओं को तांत्रिकों के पास ले जाना सही है जहाँ एक और महिलाएं तांत्रिकों के पास जा रही है वही कुछ महिलाएं चोटी कटने के बाद अस्पताल में भडती है जी हां मामला सिर्फ चोटी कटने तक नहीं रुका बलकी महिलाओं ने इस कदर दहशत को अपने मन में बिठा लिया कि उनकी हालत बद से बत्तर हो गई हमारे रिपोर्टर ने जब मतुरा के जिला अस्पताल का जाइजा लेने की कोशिश की तो उन्होंने देखा कि वहां कई ऐसी पीडित महिलाएं हैं जो इसी मसले के बाद अस्पताल में भरती हुई है इन पीडित महिलाओं के परज़नों के साथ हुई बातचीत को जरा सुनिये यह सुवए साड़े तीन बजे की इगटना है के ऊपर एक इनके इनके आपर उनके किरायतार रहते हैं इसकी चोड़ी सी बालिका है इस बालिका के लिए कोई आदमी की मतलब की आवास हुआ था उसको उसकी आखों से आखे मिली नेर से नेर मिली थी तो इस लड़की जोड़ी देसत में आघी उसने देखा भी था को न है तो पर आखे मिली नेर देखा ऑड़के तो चत्य बाल लड़की उपर सूझे नीचे के आदमी को यह नहीं मालूं के चोटी कट चुकी और लड़की बी इस समय गवडाई हुई है वो किसे वने वच्चा जोटी सी अब आपने क्या का रही कि पुलिस को सुचना है थी पुलिस भी पुलिस में सुन पुलिस को भी सुचना ही थी क्या मनते हैं क्या है या कोई उपरी बादा है या प्थवा क्या कहीं या हुआ है यह अफवाह नहीं बलकि सचाई है कुछ ऐसा ही दावा कर रही है पीडित महिला की परीजन लेकिन यहां भी पहले वाले मामले की तरह एक चीज साफ नहीं है आखिर चोटी कटी कैसे आखिर चोटी को काटा किसने मतुरा की पुलिस पूरे तरीके से इसी सवाल में उलजी हुई है कि आखिर ये देहशतगर्द है कौन? मतुरा ही क्या राजधानी दिल्ली, हर्याना और यूपी भी लगातार चोटी कटने की घटनाओं से परिशान है यूपी के इटावा से एक लड़की राधा के साथ भी ऐसा ही हुआ उसका दावा है कि जब राध के समय वो खाट से नीचे उतरी तो उसकी चोटी कटी हुई पड़ी थी लेकिन अजीब बात ये है कि राधा का इसके साथ ये भी कहना है कि उसने किसी विशाल, नाखुनों और डरावनी आकृती वाले को चोटी काटते हुए देखा है कि अजीब बात ये जैसे उटे काचार काई पैसे हमारे वाल प्यार के नीचे आदे खाट पर आदे अधी अधी चे परीते और जीने पर चड़े सुड़ी पर मुझे दो नाखुन दिखाई दी ये खुब बड़ी गड़ी वो काई वो गए कौन था देख पाई ये तो मुझे कुछ नहीं पता है आपके गाओं के अंदर और भी हुआ ऐसा मुझे कुछ पता नहीं पिर क्या किया फर आपने जीने से इन गिरे एकदम पचार फखा गया तो अब अगर आपने गौर किया हो तो एक चीज ऐसी है जो कहीं न कहीं दिखाए गए इन तीनों मामलों में सामान्य थी और वो था काला जादू यानि कि इस मामले की जड़ कहीं न कहीं काला जादू ही है क्या काला जादू जैसी चीज वाकई होती है चलिए ये भी जान लेते हैं दरसल हमारी बात एक ज्यानी पंडित से हुई जिन्होंने बकाइदा इस शेत्र में डिगरी हासल की है जब हमने इनसे काला जादू के अस्तित्व पर बात की तो इन्होंने क्या कहा आईए सुनाते हैं आपको काला जादू होती तो है विलकुल लेकिन इतनी आसान नहीं होती इतनी जैसे लोग बता रहे है ना जैसे अपवा पेली हुई है, इतनी जल्दी नहीं वह करती कभी ही, ठीक है ना, और ये तो जिसका नाम ही काला है, वो तो दिन चिपने के बाद ही उसका प्रियोग होता है हमेशा, अच्छा, और उसके ना क्रिया करने की ना कुछ विशिष्ट योग, विशिष्ट किती महु वही कर सकते हैं, ठीक है ना, ये इतनी आसान क्रिया नहीं है, जितने लोग इसको बताते हैं, तो लोग जो इसे काला जादू बता रहे हैं, ये संभव नहीं है, बिल्कुल नामम्किन बात है, इतने जल्दी, ऐसे नहीं वह करता कभी ही, ठीक है, पता है कि कोई भी काम कुरता है, जिब उसके नाम, उसके गोतर, उसके माता पीता, उसकी फुल एड्रस का पता है, जोटीकाट के ले हैं, क्या नाम था, क्या नहीं था, किसी को पता है नहीं, किक नाम से कर rul जाबगा वह तो अपका नमबर पता होना चाहेंगा आपका नबड़ किग ज्यादा serious होने की जिरूरत बिलकुल नहीं है ठीक है ठीक है